तो यार आवाज लबेटते है picture-based questions को I don't know ये session कितना लंबा जाने वाला है बट जो भी हो जाए यार history के अंदर पे जितना भी picture-based questions बन सकता है उन सब को आज हम discuss करेंगे बट इससे पहले यार तुम चार चीजों के बारे में जान लो जब भी बात आता है ना picture-based questions का तो चार चीज़े तुम्हें ध्यान पर रखना है पहला क्या चीज़ है टाइटल भाईसाब पिक्चर का टाइटल क्या बन सकता है या तो कहीं describe क्या होगा उसे देख लो या फिर कुछ से इमेजिन करो कि क्या बन सकता है इसका टाइटल दूसरा चीज कि वो picture क्या message या क्या describe करना चाह रहा है बताना क्या चाह रहा है वो picture तीसरा चीज जो कि सबसे ज़्यादा important है कि वो picture किस topic से related है हमेशा relate करके तुम देखूगे किताब सामने लेके बैठो और तुम एक एक picture को analyze करो आखनी जो चीज तुमें देखना है वो है painter का नाम क्या है यहाँ पे हर एक painter का नाम याद रखने जुरूरत नहीं है बस कुछ important जो है उनका नाम तुमें प्रेक्टिस करना याद रखना हो गया ठीक है अब बरते पहला जो हमारा पिक्चर है वो है यह अब इस पिक्चर के टाइटिल किया है दे ड्रीम ओफ ए वल्डवाइट डेमोक्रिटिक एंड सोचल रिपबलिक यह इसका टाइटिल अब यह पेंटिंग क्या डिस्क्राइब करना चाह रहा है एक यूटोपियन आइडिया को वो आइडिया क्या था देखो यह इसे पिक्चर पे दिख रहा होगा कि जो कच्रों पे क्या है राजा का जो क्राउन है या केलो तुम दाज है वो फेका हुआ है ये चीज़ सिंबलाइज कर रहा है कि अब जो दुनिया है अलग-अलग जो कंट्री से वो मुनार्की से हटके एक डेमाक्रिटिक एन रिपब्लिक नेशन बनने चाहरे है सिंपल चीज़ यहाँ पर डिस्क्राइब करा गया है अब एक क्वेशन करते हैं के उपर कि देखो पिक्चर देगा हमने अब आइडेंटिफाई करना है कि इस पिक्चर का पेंटर को ने लाइक पिक्चर का टाइटल भी यहाँ पर मेंशन किया हुआ है एड्रीम ओफे वोल्डवाइट डेमाक्रिटिक एन शोशल रिपब्लिक तो हमने अभी भी पर आए फेडरिक सोरियो है ठीक है अब अगला पिक्चर जहां पर देखो दो फोर्ट यानि कि तुम कहलो जो महल है अब एक तरफ यह जो महल है यह फ्रांस के अंदर में जो बेस्टाइल फोर्ट था वो है अब इस फोर्ट के साथ क्या सीन हुआ था फ्रांस रेवलुशन के द्वरान इस फोर्ट को जो आम पीजन्स ने जला दिया था अब फिर जो यह दूसरी तरफ पिक्चर है यह है जर्मनी का एक फोर्ट अब यह क्या डिसक्राइब कर रहा है उसके लिए परो जो इनबॉक्स दिया हो इसके अंदर इस जो पिक्चर है यह एक जर्मन अलमनेक है अब अलमनेक क्या हो था हमने वो प्रिंट एंड कल्चर वाले चप्टर पर पारा हुआ था तो तुम मुझे कमेंट शेक्शन में बताऊ जिससे तुम्हें भी यह चीज दोरान अब हमारे पेंटर के हिसाफ से जर्मनी के अंदर में फोटेना इसे भी जला देना चाहिए ठीक है अब यही चीज़ बताया गया है पतब सिंबलाइस करा गया है ठीक है अब देख इस पिक्चर के साथ जो पेंटर हमें यह बताना चाह रहा है कि हम लोग को अपना किसा समझ रहे हो बात इस तरहें से फ्रांस के अंदर में हुआ है उस तरहें समय मधनी के है नदर भी करना इसां इससे बता रहा है इसके पर क्यरें जर्मन आलमनेक क्या डिस्क्राइब कर रहा है जो यह बैस्टाइल फोटे से किसे अमने बरबात कर दिया अब एकला पेंटिंग टाइडिल तुम्हारे सामने क्या ट्री अप्लिबर्टी यहां पर तुम देख रहो फ्रांस के सोल्जेर्स यहां पर एक ट्री लगा रहा है और नेपॉलियन जब फ्रांस को रूल करने लगता है, तो वो क्या कर रहा था, जो भी आसपास का एरिया था, उन सब के जो मोनार्की को हटा के वहाँ, लिवर्टी लेके आ रहा था, यानि कि वहाँ के लोगों को आजादी दे रहा था, तो ये जो चीज है, जो पेर लगाया जा यहाँ पर प्रांस के सोल्जर्स क्या कर रहा है, जर्वनी के लड़कियों के साथ, यानि कि विमेंस के साथ, हरास्मेंन कर रहा है, यानि कि उन्हें तंग कर रहा है, एम दिन तुम इस तरफ देख सकते हो, पीजन्स को, यानि कि जो फार्मर्स है, उन्हें क्या करा जा रहा फोटो क्या डिस्क्राइब कर रहा है, इस लाइन से तुम समझ पाऊगे, टुक फ्रीडम और इक्वालिटी फ्रम आस, ले जाओ ले जाओ भाई, प्रांस के लोग तुम हमारा फ्रीडम और लिबर्टी को ले जाओ, यह बताने का कोशिस कर रहा है, यह पेंट, इसी पिक्च के से प्लांट किया जा रहा है, क्या सही में वो लिवर्टी ला रहा है, नहीं ला रहा है, हमने देखा था, ठीके, लिवर्टी के नाम पे तो यहाँ भाई साब अत्याचार हो रहा है लोगों के साथ, इस पिक्चर से तुम्हें क्या तैयार करना है, पहला चीज तो किसको कर रहा है, यह डिस्क्राइब कर रहा है, निपॉलियन को, अब क्या सीने में बता था तुम्हें देखो, जर्मोनी के अंदर पे एक जगा है, तुम्हें पता है, बहुत ही इंडस्टिली डवलप था, राइनलेन, याद है तुम्हें है, हमने परहा भीता साथ, क्लास जीता था न, जर्मनी का, वो सब खोखोगे जा रहा है, ठीक है, तो यह पोस्मेंड सबसे पहला चीज़ कौन है, निपॉलियन है, यह कौन सा लड़ाय हारता है, बैटल अप लिपीस, जो की हुआ था 1813 को, जिसके वेस से उसका जो टरिटरी उसने जीता था, उन सब को उस जर्मनी के अंदर में लड़ा गया था, अब अगला पिक्चर है तुम्हारे सामने ही, अब यह क्या है यह पिक्चर, वो जानने से पहले जानो कि यह पिक्चर कौन से टॉपिक से रिलेटेड है, यह टॉपिक रिलेटेड है, निउ कंसर्विटिजम, आफ्टर 1815, तुम्ह को ही चीज यहाँ पर डिस्क्राइब करा जा रहा है, देखो इस पिक्चर के अंदर पर दो बोट्स दिया हुआ है, जो तुम्हारे राइट साइड पर है, वहाँ बताया है कि बस सोचना है, भाई साब कुछ बोलना नहीं है, ठीक है, एंद जो सेकेंड वला पिक्चर है, वहाँ पर कुछ रूल्स लिखा हुआ है, क्लब का, ठीक है, यह जो क्लब बनाया हुआ है, क्या है यह क्लब का नाम है, देखो दिया हुआ है, देखो दिया हुआ है, अब यहाँ पर क्या रूल्स है, सब सबसे पहला चीज तो सांथ बैठना है, ठीक है, एंद दूसरा ची धूसरा ता यंग इतली एंद दूसरा ता यंग यूरोप यहां पे यह यंग यूरोप को फाउंड कर रहा हए ठीक है यही दिखाया जा रहा है पिक्चर पर वोगों कुछा तरीगत आ गया गी इस तरीगा कर चीज डिस्क्राइब करना चाह रहा है तो तुम पता सकोगे यंग युरोप को फाउंड़ करा जा रहा है तिक आप देगो यह पिक्चर टाइटिल इसका मैसेकर आप चियोस जिए पिक्चर क्या कह रहा है नही जिनके ओपर ottomans यानि कि आज का जो modern day टड़की है वहां के लोग अत्याचार कर रहें तो लाइक इस पिक्चर को तुम कह सकते हैं तो बनाए असले गया था कि सिंपती दिखा पाए जो गलत चीज हुआ था ना ग्रीक लोगों के साथ मैसेकर जोनके साथ हुआ था चेवस के अंदर जिसे हम जानता है मैसेकर आप चेवस के नाम से वही चीज को यहां पर डिस्क्राइब कराए तो यह टोपिक से रिलेटेड रोमेंटिसीजम वाले ठीक है लाइक देखो जो ग्रीक जो उनिफाइड हुआ सामने जिसका टाइटल के सकते हैं जो भी कहलो तुम क्या है वो पीजन्स अप्राइजिंग को हुआ था 1848 पे अब दोगो यह सीन किया है नहीं है उसके लिए कोशन को देखोगे तब समझ जाओगे सो लाइक देखो इक समय के बाद जो यूरोप के अंदर में क्यालो है फ्रांस के अंदर पर गया था अब उस एकॉनोमिक हार्ट सीब के बढ़ गया था लोग जी कंस्टिशनल मोनार्की देना उसे भी पसंद नहीं कर रहे थे तो यह पीजन्स जो अप्राइजिंग था वो लुईस फिलिप के खिलाब वहा था जिसके वएसे लुईस फिलिप को भागना पड़ा था एंदन कॉंस्टिशनल मोनार्की फ्रांस के अंदर पर खतम हो गया था तो यह जो पिक्चर वो एक्स्प्लेंड कर रहा है कि लुईस फिलिप क्यों भग गया था ठीक है पीजन अप्राइजिंग क इसका नाम भी हमें पता अभी बट यहां पर ध्यान देने वाले चीज़ है यहां पर यह एक विमेन फिकर बना हुआ है यह याद रखना इसके उपर भी गुमाफिरा के कोशन पूचा जा सकता है यह क्या है अलेगरी यह जर्मनिका यानि कि हमारे इंडिया पर भारत माता जर्मनिका के सकते हो माता के सकते हो तुम इसका नाम क्या है जर्मेनिया अब क्वेशन आ सकते हम परेंगे आगे कि जर्मेनिया कहा दिखाया गया था तो इसी पार्लामेंट जो फ्रैंक्फूट पार्लामेंट था उसके अंदर दिखाया गया था ठीक है एक क्वेशन देख अब देखो तुम्हें पता है कि क्या हुआ था जर्मनी के अंदर पर एकलवाता तुम क्या सकता हो कंट्री वना युनिफाइड हुआ जहां पर क्या था मुनार्की ने भी सपोर्ट किया कि चलो नेशन स्टेट बनाते ठीक है अब उस समें एंपररर कौन था के सर विल्यम वा प्रोख्लेम होता है मत्तब खराकर आ جाता जर्मन इंपएर को इसके पर को दो चाबू कर सकते हो कि यह इमय्जश क्या डिस्क्राइब कर रहा है सिग्निफाइड कर रहा तो आप तो तुम्हरा सामने अगला पिक्चर जहां से सीधा सीधा क्यें तो यह बना जा सकता है यह चाबुक लेके है कौन ही है तो सबसे पहला चीज यह है ओटमन बिसमार्क जिसने युनिफिकेशन ऑफ जर्मनी पर बहुत एक इंपॉर्टन रोल लिपाया था अब यह पार्लामेंट पर चाबुक लेके बैठा हुआ यह क्या डिस्क्राइब कर रहा है अब इसके उपर एक यह क्या डिस्क्राइब कर रहा है अब थोरे पर हमने देगा था कि युनिफिकेशन ऑफ जर्मनी पर ओटमन बिसमार्क ने बहुत एक इंपॉर्टन रोल निवाया था उसी तरीके से एक्जैक्ली जब इटली का युनिफिकेशन हुआ था तो एक इंसान जिसने बहुत इं और जोडने पर हमारे जो गुसिपी गैरिवालडी का बहुत एक इंपॉर्टन रोल था नाव यह कुईशन यह सबसे सिंपल है यह है को न यह और स्टम पर जो बना हुआ है तो देखो तुम उपर में देखो तुम सबज पाओगे क्या लिखा हुआ देखो आर इपी यू रिपब्लिक होता होगा और यह क्या है फ्रांस हो सकता है ठीक है अब इससे पता चल रहा है कि इमेज कहां से रिलेटेड है फ्रांस से रिलेटेड है अब यह औरत को ने बता है यह एलेगरी है फ्रांस का यानि कि यह है मेरियाना जैसे जर्मेनिया था जर्मनी का उसी तरी तरह था एक पार्लामेंट के अंदर पर नाम किया था फ्रैंक फूट पर्लामेंट जर्मनी का अब देखो यहां से इस तरीके से कोशिण नहीं आएगा यह जो जर्मेनिया का अलग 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 हाथ पे ऄजादी ने यह सिंबलाईज कर रहा है आजादी को फिर यह ब्रेष्ट-प्लेट विट-ईगल यह च्या सिंबलाईज कर रहा है तुक्त से तुम्हारा उप्चन है क्या करना चाहते हैं यह जू-स नटा यह जंडा से जर्मनी यह जंडा इस थेख्या टालेम मिल्सर्फ स्रक्रहां में दो और समय तो मेंbyас MON यह जंडा ही यह क्या है इसके हलावा यह फ्लेग था जो लिबरल नेशनलीस था उनका भी ठीक है नाकरी चीज देखो यह जो इमेज है इसकी पीछे में सन्राइज होते हुए दिखाया जा रहा है ठीक है सूर जुग रहा है यह क्या को रिप्रेजन कर रहा है बिगिनिंग ऑफ न्यू एर आगे में इस उरत के क्या हैँ राउन है यानि कि ताज है ठीक है तो यह नकष सेarnya क्यू tud भड़ अब अब सीन कुछ ऐसा है तक्षी चमाया पर बदेखो एक जिसका नाम था राइन के लो अब वो जगा इंडिस्ट्रिली बहुत डेवलप था जहामें मिनरल्स का भरमान था और उस जगा को हमेशा फ्रांस हो एटेक करने के लिए तयार रहता था ठीक है अब उस चीज को दिखाया गया है कि किस तरीके से जर्मेनिया यानि कि जो है जर्मनी अपना जो जगा है उसक एक मैप है ब्रिटिस एंपायर का तुम देख पाओगे लगबग हर एक जगा को ब्रिटिस एंपायर ने कभजा करके रखा हुआ था ठीक है अब यहां पे जो इंसानियत बैठा हुआ है नहीं कि तुम क्या सकतो अलेगरी है ब्रिटेन का अब नीचे पर दिखो एक इंसान कर रहे है उनके कॉलोनीज को हाथी सिंबलाइज कर रहा होगा साथ इंडिया को कुछ प्रिमिटिव लोग है यह एफ्रिकन होते होंगे ठीक है इस तरीकी सही है और इसको पर एक क्वेशन देखते है वाट इस सोन इन दा पिक्चर एज दा बेसिस ऑफ ब्रिटेन के हिसाब इस वेरियस कॉलोनीज हाँ अलग-अलग कॉलोनीज भी दिखाया गया है मैप के अंदर एन आकरी चीज़ है इस डॉमिनिशन अफ द वर्ल हाँ सभी ब्रिटेन डॉमिनेट कर रहा है अब सब तो सही है यार क्या करें अब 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 देखो यहाँ पर मैप पे देखे चप्टर तो खतम कर लिया हमने अब दूसरी चप्टर पर बढ़ते जो कि है नेशनलिजम इन इंडिया अब पहला पिक्चर तुम्हारे सामने यह क्या डिस्क्राइब कर रहा है और यहां से कोईशन अगर आये तो किस तरीके कोईशन बन सकता है सबसे पहला देखो यह क्य अब यह पिक्चर को देखो देखे कुछ पता नहीं चल रहा है यह क्या है नहीं है टाइटल को परते है इंडियन वोर्कर्स इन साथ एफ्रिका मार्च थ्रो वॉलकरस्ट 6 नवेंबर 1913 एफ्रिका के अंदर पे इंडिया के वोर्कर्स मार्च कर रहे और जिनको लीड कर र आगया है एह अगले कुछन पी इए फोटो हमें क्या डिस्क्राइब कर रहा है किस इवेंट के बार में बता रहा है हो देखो यह image इसको डीजक कर ÜTS को एक साथ की बारे में सिंपल सा एंसर इसका कोई सोजनामत समझना बस इतना जानब कर नो ऐतै अवान है आगे देखोब कर रहे है यह पिक्चर किसे स्टवayा बाँज कर रहे है vais बॉइकोट और फॉरेंट क्लोथ तीक है फॉरेंट क्लोथ को बॉइकोट करा जा रहा है क्योंकि देखो फॉरेंट कप्रा को एक तिरीकिस उसमें सिंबल की तरह माना गया कि हाँ जो वेस्टन पावर से ना उनका जो एकॉनुमिक एन कल्चरल डॉमिनेंट से ये उनके फॉर कर रहा है हमारे स्ट्रेंद को और उनका जो स्ट्रेंद था वो क्या था फॉरेंट क्लोथ ठीक है अब उसको खतम करना है तो अपना गप्रा को प्रमोट करना परेगा यानि कि अपने चीजों को प्रमोट करना परेगा यहां पे चरके को दिखाया गया अब उसके बाद यह इमेज क्या चीज़ को रिप्रसेंट कर रहा है तो सिंपल सा बात है लिखा हुआ है टाइटल पर चोरी-चोरा इंसिदेंट जो हुआ तना उस चीज़ को यह आप पर डिस्क्राइब करा जा रहा है कुशन देखते हैं कि यह पिक्चर किस इवेंट से एसोशेटेट है तो यह है क्या हुआ ता चोरी-चोरा इंसिदेंस होने के बाद गांधी जी ने अपना जो नॉन कॉप्रेशन का dempire तो नहीं चाहिए आप उनको वाइलेंस ओना तो अब नॉन कोपरेशन का दिया गया तो यहाँ पर वही बेन्ट हुआ था अब ये इमेज के वारे में मुझे कुछ डिस्क्राइब करने के जोरो धानिंग डांडी मार्च करा जा रहा है, गांधी जी है, उनके साथ कई सारे लोग है गांधी जी ने जब सुरुवात किया था, सावर मती आसरम से अब ये इमेज, अगर तुम इस इमेज को गोर सत देखो, तुम्हें क्या देख रहा है और तो औरते क्या कर रहे है यहाँ पर, पार्टिसिपेट करने आये है नैशनल मॉब्मेंट पर, अपना योगदान देने आये, यह चीजी आपर बताया जा रहा है किसी की गोदी में बच्चा है, किसी की हाथ पर बच्चा है बट भाई साब, औरते भी कम नहीं थे, इस लराई पर जो आजादी का है अब उसके बाद ये इमेज, देखो यहाँ पर देख रहे हो, जितने भी नैशनलिस्ट लीडर थे उस समय के बढ़े बढ़े वो तुमें दिख रहे है लाइक देखो, उसके टाइटिल क्या है Meeting of the Congress Leaders in Allahabad कब हुआ था 1931 को अब यहाँ पे तुम्हें कौन-कौन सा इंसान दिख रहा है यह चीज़ पूजा जा सकता है ठीक है, पहला चीज़ तो गांदी जी दिख रहा है वो तो दूर से हमें पता चल रहा है, यह देखो भाई साब, पतब क्या कहें, गांदी जी तो ऑसम है ना भाई दूर से दिख जाते है, अब उसके अलावा इक सारे बारे बारे लीडर एक साथ इखटे है तो कुछ बराई होने के लिए मिटिंग कर रहे हो गे तो देखो, पहला उप्सेन है हमारा कि हाँ यह पर्टी फॉर्म करने के लिए सोराज पर्टी तो यह उप्शन गरत है, क्योंकि स्वाराज पार्टी जो था वो बना था 1923 को तुम देखो यहाँ पे पिक्चर पे दिया हो है मैंसेन क्या हो यह मिटिंग कप का है यह मिटिंग है 1931 का तो स्वाराज पार्टी का थो हो यह नी सकता क्योंकि वो पहले ही हो चुका था हाँ तो कौनसा इवेंट हो सकता है साइद सिविल डिस ओविडियन्स मोवमेंट ही हो सकता है क्योंकि उसका सुरुवात तो 1930 ही हो गया था तो उसी बीच का कोई मिटिंग चल रहा हो और उसी बीच का यह इमेज है और जो बात रहा साइमेन कमिशन का वो तो हुआ था 1928 को तो इस चप्टर से सबसे इम्पॉर्टन अगर को इमेज है यही होता होगा वैसे तो इमेज देखे तुम्हें कोई खास पता नहीं चलेगा पर अगर तुम ध्यान से इस इमेज के कोने कोने पर देखो न तो देखो यहाँ पर क्या बना हुआ है ताजमहल यहाँ पर क्या बना करा जा रहा है यहां पर टेंपल है चर्च है मॉस्क है समझ रहोना बात तो यह unity को सिंबलाइज कर रहा है यह पिक्चर ठीक है अब इसके ऊपर एक कोशन भी देख सकते हो दूम कि यह जो इमेज है बाल गंगादर तिलिक का यह क्या चीज़ को रिप्रेसेंट कर रहा है सबस क्या था अभी ने इंदर ना टेगोर ने अब देखो यहां बताया गया थोड़ा कि जो रवी वर्मा था ना अगे हम परेंगे इसके बारे में कि रवी वर्मा कौन था नहीं था प्रिंटेंट कल्चर वाला चपे रवी वर्मा के ऊपर टो सेंपल पर में कोशन आ चुका है तो यहां में याद रखना है यह चीज, क्या पता, अब सेंबल पर में वो दिया है, तो एक्जाम में तुम्हारे यह आ जाए, कि इसका पेंटर कुन था, तो अभीने इंद्रिन नाट टेगॉर, ठीक है, यह था इसका पेंटर, अब क्यों रिलेट हो सकता है, क्योंकि रभी माता के हाथ में, चार चीजे दिया हुआ है, क्या क्या है, पहला तो एक किताब है, जिसे तुम लेर्निंग रिप्रेजेंट कर रहा है, यह देखरो हो यहाप ए, और कुलोथ, फूट है, यानगे खाना है, जाना हुए, आखनी जो चीज है, माला है, अब माला क्या को रेप एवारत माता नो सबिसेटा पढ है क्या फिर प्रिचूली जम के आप गें न इस यहीं लगा ओल भंभ साथ सब्सक्राइब प्रिटो सब्सारणarlah मालें डवाइन नेचर नियृत सिर्कšावलेटि नेत खिला सब्सक्राइब तो लाइक यही रहेगा all of the above ठीक है अब उसके बाद यह image है को ने पता है तुम्हें यह हमारे जो हलाल नहरू जी है ठीक है अब यह क्या करके बैठे हुए है एक किताब लेके बैठे हुए है जहां में क्या है इंडिया का मैप है भारत माता है और वो अपने दिल पे रखे हुए है अब यह चीज़ क्या सिंबलाइज कर रहा पता है कि भाई साब देश से बरावर कुछ नहीं है दिल पे रखते हैं हम देश को देवया पर लिखा भी है आइडिया ओफ सेख्रिफाइस फॉर दे नेशन वाइस पावर्फुल विदिन दे पॉपुलर इमेजिनेशन आज की समय में साथ अब देशभक्ति की भावबना के बारे में मैं कमिंट नी करूंगा कैसा लोग सोचते हैं नी सोचते हैं अपने भारत माता जो है अपने लैंड के बारे में बहुत सोचा करते थे क्योंकि उन्हें आजादी का value पता था और like be honest हमें पता नहीं है क्योंकि हमारे साथ ऐसा कुछ हुआ नहीं है अभी तक हमें सही में पता नहीं है कि आजादी क्या चीज होता है एक बार अगर हम घुनाम बन जाएगे तब पता चलेगा हम यह चीज तो भाई सब अपना जो value ह यहां पर दो चीज दिखाया दे रहे हमें elephant and lion क्या को रिप्रेजन कर रहे है elephant and lion यह रिप्रेजन कर रहे है power and authority को इससे पहले वाले यह देख रहे हो यहां पर और ते लाइन पर लगे हुए अब क्यों लगे हुए लिखा हुआ है देखो कुई इंडिया मोवमेंट को support करने के लिए procession कर रहे है यानि कि नारे लगा रहे है मतब लाइन पर लगे हुए movement कर रहे है ठीक है और तो ने भी ब्रावर का आजाद ने पत्थर पर बना हुआ एक image दिख रहा हमें अब यहां पर इमेज ओफ सिप जहाँ दिख रहा है अब यह क्या चीज को बता रहा है यह बता रहा है कि ancient टाइम पर किस तरीके से इंडिया जो है वो ओशेनिक ट्रेट करता था symbols आती है ठीक है अब आज आओ इस image पर यह image क्या है एक Chinese केप पेंटिंग है यह क्या describe कर रहा है क्या डिपिक्ट कर रहा है क्या चीज को सिल्क रूट का ट्रेट को ठीक है उसे में क्या करते है चाइनिस लोग पूरा चाइना से एक सिल्क रूट बनाते हुए योरोप जाते थे लाइक यह में वह चीज दिखाया जा रहा है कि किस तरीके से गोरा में बैठे हुए लोग ट्राइवल कर रहे है ठीक है अब यह image य यह फिर चाइना वहां के लोगों के साथ ट्रेट करा जा रहा है ठीक है यूरोप इन किस तरीके से जो चाइना इंडिया ऐसे कंट्रीश के साथ ट्रेट बैपार कर रहे वह चीज़ को यह आ पर दिखाया जारहें देख़ो है यह चेब बढ़ करने के बाद हमें पता चला क जिससे गरीबों का भुक मेट सकता है अब उसमें यूरोप डेवलप तो था नहीं टेखनोलोजीस तो उनके बास था नहीं तो गरीबों को खाने के लिए मतलब चीज होता नहीं था क्योंकि वहां का क्लाइमेट भी तुम्हें पता है बहुत ही हार्स होता है हमें सही विंटर रहता है सर्दी रहता है बट पोटेटो जो था वह सही था उनके लिए तो दम अदम खाते थे गरीब लोग वागे बट क्या होता है देखो आईडिस पोटेटो फेमाइन आता है कब 1849 को जिसके वेसे लोग भुके-भुके मर रहे थे अब उसी का एक पिक्चर जहां दिख खराब हो ग्या था फेमायन आने के वज़े से और इसके वाजरे लाखो लोग मर्ते है ठीक है बुके-ब आब दीखो यहीमिच जीज को डिस्क्राइब कर रहा है यही máशी को देक्चराइब कर रहा है इसलेब बोलके तुमने यहाँ पर निशनके गरा जा रहा है ओर्तों क लेकिन लोड़ेट ओन टू दा सिप क्या ही है मीट को लोड़ के जा रहा है शिप में अब देखो यह कप का सी ने पता है जब जो रिफ्रिजुरिटेट इट सिप आ जुगा था ना क्योंकि पहले क्या होता था अगर तुमने चेप्टर पड़ा हुआ है अमेरिका से लुष्कान होता था अब इन लुष्कानों को खतम करने के लिए एक नया टेक्नोलोजी आता है रिफ्रिजुरिटेट सिप जहां क्या होता है मीट को काट काट के लेके जाया जाता था यूरोप के इंदर पर वहीं चीज यहां पर दिखाया गया है अगला कोईशन जहां प लेके जाया जाता था जो भी कॉलोणी इस थे ना ब्रिटेड के उन में उनमें से कॉलोणी था तिरिनिदाद और वही पर यह लोग काम कर रहे ठीक है वही चीज को इस पिक्चर में डिपिक करा गया है एं अन दें यह पिक्चर भी उसी से रिलेटेड है अब देखो मैंने name matters, ना matter नहीं करता हुआ है, नंबर जो लिखा हुआ है, उसके हिसाब से, लिवर नंबर कितना है, वो पता करेंगे, ठीक है, जो कि दिखा रहा है कि, हमारा value क्या सा था, अंगरेजु के सामने, and then देखो, जो contract sign करा जाता था, जिसके हिसाब से हम जाते थे उनके लिए काम करते थे वो कॉंट्रेक का पिक्चर रही है ठीक है अब आज आओ यह क्या है यह है तुम्हारा इस्ट इंडिया कंपणी का में जो सेंटर जहां पे वो लोग पुरा अपना बिजनीस को समालते थे क्यों तो मैं बता है कि इस्ट इंडिया कंपणी क्या था एक कंपणी था जो बिजनीस करता था दुनिया के अलग अलग कोने पे जाके अब उनका जो में बिजनीस सेंटर जो चलता था वो कहां से चलता था यह इंगलेंड के अंदर पे जो यह बिल्डिंग है इधर से चलता दुनिया में जो भी करना है नहीं करना है डिसीजन लेना है सब यही से हो गया आता था ठीक है अब यह पिक्चर देखो टाइटल पर के समझ में आ रहा है दूर से लिया हुआ एक फोटो है व्यू दिखा रहा है सूरत गुजरात के अंदर पे सूरत और उसके रिवर्स का अब यह क्या है अमने बढ़ा था इसके वारे में अमेरिका के अंदर पर मास स्केल प्रोडक्शन होता है और जो पहला ओटो मोबायल यानि के तुम के अलो कार बन के आता है जिसका मोडल नमबर था कुछ इस तरीक से है टी मोडल ओटो मोबायल अब उसका यह एक लाइन ल कब ग्रेट डिप्रेशन के टाइम पर अब यह टाइम परेट 1936 का था ठीक है जब यूरोप के अंदर पर भाई साब भुकमरी जो चीज था ना उन्होंने पेस किया था अनेंप्लाइमेंट भुकमरी हार चीज मतब एक्स्ट्रीम पर था सो यहां पर दिखाया गया है कि मा रोजगार नहीं मिल रहा था यार अब गवर्मेंट लोगों मार तो नहीं देंगी ना यार कम नहीं मेहा था कुछ तो करेंगी ना तो डिप्रेशन के पिरेड पे पे कुछ पैसा देते थे उनको जो लोग बे रोजगार थे इस्टी के साथ जितना पिक्चर्स था इंपर्टेन वाला इस चेप्टर पर अब बरते अगले चेप्टर पर फूर्थ चेप्टर एज उप इंडेसिट्राइजेशिन जहां का पहला पिक्चर जो के बहुत इंपॉर्टन है क्या है दाउन आप देशेंचूरी इस पिक्चर क पर फिक्चर को बनाता है अब यह पिक्चर क्या नहीं कर रहा है उसके बाद यह पीक्चर इसके बार में मैंने तोरा बहुत बजाया होगा बट यहां बता दो यहां पर दो इंसान है एक तरफ अलादी ने जो अपने चिराग को गिस के बाई साब कुछ बना लेगा और चीजों को कुछ भी जो से पसंद है बना ले रहा है चाहिए वो कोई बिल्डिंग हो ब्रीज हो कुछ भी बना ले रहा है इसके उपर एक क्वेशन भी है दो मेजिशन का करेक्टरिस्टिक्स है यहां पर तो मैं explain करना है कि दोनों क्या बता रहें, अब इसे देखके मैंने बताई दिया तुम्हें, एक तरफ में क्या अलादीन है, दुसरे तरफ में वार्कर्स है, यानि कि ऑप्शन भी सही अंसर है, अब उसके बाद ये पिक्चर, जहां में क्या है, टाइलल देखके बता चल रहा है, स्पीनिंग ह अब 18th century पे क्या सीन था देखो, Age of industrialization का पहले का सीन ही है, जहां पे क्या होता था, इंग्लैंड के अंदर पे, जो country side पे जाके, जो merchant लोग, जो भी अपना सामान बनवाना होता था, बनवाते थे, तो वहां पे क्या होता था, जो भी workers थे, उनके families थे, सब involved होते थे, production process पे ठीक है, वहां पे ये चीज़ दिखाएगा, देखो, ये औरत भी बना रही है, वो बड़ी भी कुछ कर रही है, एंदेन वो बच्चा देखो, वो भी कुछ कर रहे है, ठीक है, अब ये picture, देखो, क्या चीज़ बता रहा है ये picture, चारो और देखो, धुआ, दुआ, दुआ बताओ, ये picture चीज़ को सिनिफाइट कर रही है, इंडस्त्री बैसे चिमनी है, दुआ निकल रहा है, अब उसके बाद ये picture, क्या ये picture, spinning factories, तोरे पहले हमने देखा था कि घर पे spinning चीज़ होता था, बढ़ देखो, technological advancement होता इंडी सबस्माइं चीजी ख tallest आता से खिस को से वहाँ यह ओ चीज यह पर बड़ने पर धूर तो चίο पर इंडी सबस्क्राइजे के भाद उल्याद के बाद यह था भूरी नवह उता है अब लोगों कम मिल रहा था देखो workers वही है बट मसीन कितने एद जाते वहाँ पर अब उसके बाद यह पिक्चर जहां पर दिखाया जा रहा है कि हाँ एज उप इंडिस्टिलाइशन हुआ था लोग मसीन के वएस से लोग को काम मिलना बंद हो गया था राइट अब लोग जॉप के तलास पर यहां वहां जा रहे थे इसपेसलिए जो लोग कंट्री साइट पर बैठते थे ना उनको जादा प्रोलेम हो रहा था क्योंकि इंडिस्टिलाइशन से पहले उनकी पास जॉप था काम था मर्चेंट उनकी पास आके उन्हें काम देगी जाते थे एंड़न देखो इसी से रिल्टेट है यह पिक्चर अब जो वह सहर में जाते थे तो उनका हालत क्या होता था देखो टैटल देखो जिसके उपर औरतों ने भाई साब अटेक कर दिया था हमने देखा भी था मूट खरावी था उनका यार औरतों का काम चीन रहा था यह ठीक है जो काम पहले चार पाच औरते करते थे अब एक दो औरतों से हो जा रहा था तो समझ रहे हो ना बात अब यह पिक्चर देखो य जो काम पहले एक समय पे हाथ से या फिर लोग के दोरा करा जा रहा था तो उन लोगों को एक तरीके सा मदद मिलता है जब ऐसा कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज होता है सिंपल सा बात है अगर कोई भी कंट्री हो गया वहां पर तुम मान लोगों को सब्सीडिज दिया जा इससे अलग अलग जॉप प्रॉचुनिटीज करेट हो रहा है अब इससे रिलेट कर लो उस चीज को वहां में भी जॉप का जो प्रॉब्लिम था उस चीज को सॉलूशन के लिए पिर आता है ऐसा इसा यहां पर जो ब्रिज जो बनाने में तो यहां पर एक रेलवे का मतब क अब पहचानों के कैसे अगर एक्जाम में आगया इसा अब ऐसा कुछ तरीका तो है नहीं पिछाने का याद ही करना पड़ेगा यहां पर देखो बैल गारी है अब बैल गारी तो इंडिया में चलता है ना भाइसा तो हां इसे वेजान सकते हो तरीका मतब तेक है अब आग जीजावाई जो है यह क्या जमसेद जी टाटा का बात कर रहे है क्या नहीं यह जमसेद जी टाटा अलग है यह जो जमसेद जी जीजावाई अलग है ठीक है जमसेद जी जीजावाई एक है और उसके बाद देखो द्वार का नट तेको इन दोनों ने जो अंग्रेजियों क यह साथ मिलके चाइना के साथ ट्रेट किया ओपियम का अच्छा पैसा बनाया था और मतब तो यह चीज इन दोनों के बारे में तुम क्या सकते हो कि इस इमेज में दिखाया गया है जेन टाटा के बारे में अब कोणे जेन टाटा तुम्हें बतानी की जड़ोत है नहीं अब इनोंने क्या किया था जमसेतपूर पे पहला आइरन एंड इन इस्टील फैक्टरी कोला था अपना और काम स्टार्ट कर दिया था अब यह इमेज किसका है तो जॉबर यह बहुत सिंपल है अब जॉबर का काम किया है जॉबर काम था कि गाउसे लोग को लाल आके जॉब दे ठीक है अब इसे करो किताब के अंदर में सीन से जो लोग हाथ से बनाते थे कपरा उनका कंडिशन बहुत खराब था क्योंकि अंगरी जाने के बाद फैक्टरी से अप करते हैं अब जो चीज़े कपरा होगा जो भी होगा वो फैक्टरीस में बनता था चाहे वो ब्रिटेन स इंडिस्ट्रीस बनाए या मतब अंग्रेजी बनाए ठीक है आथ से बनाने वाले वीबर्स का हालत बहुत ही खराब था पट यह इमेल डिस्क्राइब कर रहा है जो एक अलग तरीके का मतब टेक्नोलोजी जो की इंडिया के वीबर्स ने लाया था जिसे कॉपी करना भाई स मुस्किल था इसके वाई से वह लोग भी टकर देके चल रहे था एसा नहीं था कि सारे वेबर्स मतब हार मान गये थे इंडिस्ट्री के सामने जुग गये थे कुछ था जिनका टेक्नोलोजी बनाने का तरीका ऐसा था कि यूनीक था लोग पसंद कर रहे थे तो उनसे अब इन दोने इमेज को देखो एक तरफ पेक इमेज है जहां पे भगवानों का फोटो एं लक्ष्मी सर्वस्वती इन लोग का फोटो एं और दूसरे तरफ फोटो ए एक राजा का जिसका नाम था महराजा रंजीत सिंग अब क्या हो रहा था जो अपना कप्रा बना रहे जो वहां से वह लेके आ रहे थे इंडिया पर उन कप्रों का मतब लेविलिंग कर रहे थे इस तरीके से कि देखो अब ऐसा कप्रा जिसके उपर लगा हुआ है महाराजा रंजीत सिंग तो उसे देखे को खरीद लेंगे कुछ लोग होंगे जिसे भगवान पसंदे तो भगवान का नाम देखके को कप्रा को खरीद लेंगे अब दिखो आजकाल भी ऐसा मार्केटिंग होता है तुम समझ रहे हो मैंने टॉपिक रिलेट करा दिया कि उस समय वो लोग क्या करते थे यही सब भगवान राजाओ का सीन लेके मार्केटिंग करते थे उनका कप्रा को अब उसी का एक देखो यहाँ पर एक्जामपल है जहां क्या है लॉट बिष्णु है और नीचे में देखो यह पिक्चर अभी तक जो हमने देखा वह अंग्रेजों का टेकनिक था कि हमारा जामान इस्तमाल कर लो कि यह तो भगवान का है महाराजा इस्तमाल करते थे लग अलग यहां में मेडीन इंडिया को प्रमोट करा गया यहां पर टाइटल किया है इंडियन मिल क्लोथ देखो आगले चरटरधर बेटेटर की अचल्टर वाला चर्टर गचर यहां मेरा बोलते बोलते गलाह धर देर यार इतना लमबा वीडियो मेंने नहीं बनाया है आज तक अभी वह इतने जल्दी वाजी में है तो बहbourई की बता नहीं के चलो करोते ऐसे पिर्टइन गुचर से बहला सब्सक्राइब三 हो यह घ्क हो यह कंगा सिनर की बिक्ताब सब्सक्राइविस ने ड toutes ऐसे हैं लोग थो भालींड अने थे बेग्राउंड मेजिक से कोई गाना पजे ना तो भाई आप मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ अब अगले होली मना लेंगे अभी काम करना जरूरी है चलो अब यह देख लो यह है तुम्हारे सामने पिक्च्र क्या यह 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 पेज डायमंड सूतरा का अभी याद है क्या तुम् यह परा हुआ था कि जैपान का जो ओल्डिस्ट बुक है ना बुद्धिजम को लेकि वह यह बुद्धिस्ट डायमंड सूतरा अब इसके उपर एक क्वेशन देखते कि किस तरीके का पेंटिंग ही है दो तरीके का पेंटिंग होता था उस समय एक ता मेकानिकल प्रेंटिं एक आर्ट फोर्म था जिसे डेवलाप किया था किटा गावा उटा मारूने अब यह भी एक आर्ट फोर्म है जो कि उक्यों है अब यह क्या चीज को डिस्क्राइब कर रहा है इसके उपर कोशिन आ सकता है इसका आर्टिस का नाम याद करने जूरत नहीं है बढ़ हां यह क् पर अलग अलग चीजें लोग कर रहे होते हैं वह दिखाया जा रहा होता है ठीक है कुशन देखते हैं इसके उबर भी क्या यह जो आर्ट फोर्म है इसे तुम क्या है मतब किस से रिलेट कर पा रहे हो मॉनिंग सीन से दिख्या अब उसके बाद यह क्या है देखो रिलीजियस किताब है बुद्धिजम का एक फॉर्म होता है जैन बुद्धिजम उससे रिलेटेड यह दू बात याद रखना पहला चीज यह कौन से कंटरी कोरिया का ओल्डिस बुक है और क्या मतब रिलीजियन के उपर है जैन बुद्धिजम ठीक है एं देखो इसके वाला जो आदमी था वो यही था जोहान गोटनबर्ग अब इसके उपर ही देखो उन्होंने जो प्रिंटिंग प्रेस बनाया था ना मेकानिकल पहला जो प्रिंटिंग प्रेस था उसका इमेज यहाप यह क्या कर सकता था यह देखो एक घंटे के अंदर पे 250 पेजिस को प् बाइबल था अभी थोरे पहले पहले परा कि जोहान गोटनबर्ग ने एक मेकानिकल प्रिंटिंग प्रेस बनाया था अब उससे जो पहला किताब उन्होंने प्रेंट किया था जिनमें से बस 50 कोपी सी सर्भाइब कर पाया ठीक है बट उतना इंपर्टन नहीं है बस यह जा मेकानिकल प्रिंटिंग प्रेस से ठीक है पहला तुम क्या सकतों किताब यूरोप के अंदर पर ठीक है इसके उपर एक कुशिन भी है देखो इमेज को देखके तुम्हें आइडेंटिफाय करना है क्या ही यह तो यह तुम्हें पता है क्या ही है पेजिज ऑप गुटन बग इस बंदे ने जो प्रिंट का एक रेवलुशन लिके आया था ना इउरोप के अंतर पर गौड उससे बहुत कुछ थे अब उसी चीज के लिए गौड वहां पर सेलिबरेट कर रहे थी चीज यहां पर दिखायागी कोशन देख लो इसके उपर एक गिवन इमेज इस सिगनि और क्या कर रहे देखो लोग यहां पर रचे किःब कर रहे और उन्हें दरा रहे हैं तेक है है भूत क्वेवर兩 यह भूध कोई भी हो सकता है जो कंट्रॉल कर रहे है चाल क्या लिखना है तुम्हें क्या नहीं लिखना है अब यह चीज गलत है अब है समझ रहे हैं कोई हो सकते हैं अपने मर्जी से कुछ भी लिखाया जा रहा है अब वो लोग परेंगे तो वही समझेंगे या फिर कोई आम इंसान है जो कुछ समझा उसने और कुछ लिख दिया अब वो रिलीजिन के खिलाब गलत भी बोल सकता है उसका अपना ओपिनियन हो सकता है उसके किल रहे हैं और अब अगला पिक्चर पर यह बहुत ही पॉपुलर था तुम्हें पता है अब उसी का ये पिक्चर है तेक है देखो, अगर एक्जाम में आभी गया लिखा ही हुआ है, पता पिक्चर को अब्सर्ब करो, तुम समझ जाओगे, ठीक है, इसके उपर एक क्वेशन भी है, कि बताओ यह क्या है, तो तुम बता दो यह आज़ानी से कि यह एक पहनी मेगजीन है, ठीक है, अब देखो अगला मैनत कर रहे थे, दुख-दर्थ से, मताब हाट सी पोड़ा था उनके जिंदिगी पे, श्ट्रगल कर रहे थे, अर एक छोड़ी-छोड़ी चीजों के लिए, बट वही पर जो नॉबैलिटी थे, यानि कि अमीर जो राजा के रिलेटेड लोग थे, वो लोग तो चिल प्रिंट आने से पहले हम इंडिया के अंदर में पत्तों पर लिखते थे थे ना, प्लंप लिप है, अब उसी तरीके का एक हैंड रिटेंड मैनुस्क्रिप है, फिर देखो यह भी पूछ सकता है, यह अब अब किस से रिलेटेड है, तो इंडिया के अंदर में मलियालम जो अब कुछ भगवानों को दिखाया जा रहा है, अब इसी क्या करा गया एक पत्ते पर जिसका नाम है प्लंप लिप, उधर पर हातों से यह मैनुस्क्रिप को लिखा गया है, अब प्लंप लिप के अंदर पर यहां पर एक्जैक्ली क्या है, गीता गोविंदा का एक पेज है देखो, दिख भी रहा है भगवान यहां पर, गोविंद भगवान, ठीक है, कृष्णा भगवान, ठीक है, उसी को तो गोविंद कहते है ना, अब इसके उपर एक क्वेशन आ सकते हैं, इस तरीके से क्या है, अब इसके बाद यह क्या है, प्लंप लिप से हाथ से बनाया इसका पेंटर कोन है, राजा रवी भर्मा, यूनिक पेंटिंग बनाता था, जो रियालिटी में नहीं हुआ है, बट इमाजीन इचन वाला, ठीक है, अब इस पेंटिंग का बात करो, यहां पर राजा रितु दुवज नाम का एक राजा है, जो की एक प्रिंसेस को रिस्क् पुरू का गुलाम बन जाता है, क्या बोलू, मा को तो मतलब कुत्तों की तरह रखा जाता है, गले पर पट्टे बाने हुए, जो कहाएगा, वो ही करना पड़ेगा, यह इमेज पेंटर की द्वारा, क्या दिखाया जा रहा है, डिस्ट्रक्शन अप प्रॉपर फैमिली रि बरबाद होते हुए, अब उसके बाद यह इमेज, यहां पर दिखाया जा रहा है, और उसके बाद एक लड़का है, जो कहलो तुम, वो गाना होना बजा रही है, जो कि क्या है, बिल्कुली ऑपोजीट है, मतलब जो आज का तुम कहलो, या पर पर पहले के सुसाइटी से, तो मुझसे कंपेर करो तो, तो मतलब हो क्या रहा है, नॉमली क्या होना चाहिए, था कि हा, और ते गाना होना बजाएंगे, मनरोंजन करेंगे, लड़का लोग एंजॉय कर रहे होंगे, बट यहां पर दिखाया जा रहा है, क्या, एंग्जाइटी अबाउड दा ब्रेकड जाना चाह रहा है, इमेज दिखाते हुए, पोर्टर क्या करना चाह रहा है, तो सही अंसर क्या होगा, option C, आच्छा से ने लिखाया मैंने, तुरा गलती हो गया है, बट हाँ, चैलेंज कर रहा है, आज का जेंडर नियम कान होने है, लड़का ये करेगा, लड़की ये आजाओ इस पिक्चर पर, यहां पर क्या है, देखो, यूरोपेन कपल्स बैटे हुए चेर पर एंजॉय कर रहे है, ओरत गाना बचाह रहा है, अब ये बता रहा है कि ट्रैडिशनल फैमिली रोल क्या होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, कि ओरत ये करेगा, और मर्द ऐसा कर उल्टा होने वाला है, अब लड़किया दारों रूपिके गुमेंगे और हम भरतन माजेंगे और कफरापरा दुलाएंगे, सही तो है, सही है, सही है, बरिया, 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 आब आजो आगरी पिक्चर पर कदम करते हैं, यह इंसान कोन है, मुimento मत kannst là अगर अज़ाए ळी को स्सराइब कर लेना लाइक कर देना और दोस्तों के साथ और अगर één जब् Um कि अग्छी ने स्कूराय वेडी ओ92 रब